इस वीडियो में हम जानने वाले हैं, समझने वाले हैं, बात करने वाले हैं educational technology के बारे में, शैक्षिक तकनीकी के बारे में। तो हम वीडियो को शुरू करते हैं और आज के इस वीडियो में हम जिन पॉइंट्स पर बात करने वाले हैं, सबसे पहले हम जानेंगे कि concept, meaning, definition and objectives of educational technology. फिर हम बात करेंगे features, function and nature of educational technology. फिर इसको प्रभावित करने वाले कौन-कौन से कारक हैं, इसकी क्या यूटिलिटी है, इसकी क्या-क्या लिमिटेशंस हैं, ये सारी बातें आज की इस वीडियो में हम करेंगे। तो वीडियो को हम, अ, स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले अगर हम इसके कंसेप्ट की बात करें, In today's era, every aspect of human life is affected by technology. की आज के टाइम में हम देखते हैं तो हमारे जीवन का हर हिस्सा, हर क्षेत्र कहीं ना कहीं टेक्नोलॉजी से, तकनीकी से प्रभावित है। आप चाहे बैंकिंग कर रहे हो, चाहे आप शॉपिंग कर रहे हो, आप मार्केट में गए हो, आप किसी चीज़ की पेमेंट कर रहे हो, तो हर चीज़ कहीं ना कहीं हम देखते हैं टेक्नोलॉजी से पूरा प्रभावित है। आप बिजनेस कर रहे हो, वहां पे भी टेक्नोलॉजी की आपकी ज़रूरत है। तो जिंदगी का हर क्षेत्र टेक्नोलॉजी से कहीं ना कहीं प्रभावित है और इसलिए शिक्षा का क्षेत्र भी इससे अछूता नहीं रहा है। अगर हम आज बात करें, अ, अ, डिजिटल एजुकेशन की हम बात करते हैं, ऑनलाइन एजुकेशन की बात करते हैं, कोविड के बाद से तो, अ, हम ऑनलाइन जो एजुकेशन है इसका एक कल्चर ही स्टार्ट हो गया है, ठीक है। तो एजुकेशन जो है वो भी टेक्नोलॉजी से अछूता नहीं रहा है। टेक्नोलॉजी ने एजुकेशन पे भी बहुत ज़्यादा प्रभाव डाला है। अ, इसलिए हम देखते हैं चाहे हम educational technology है, ict है, इसको भी एक सब्जेक्ट के रूप में पढ़ रहे हैं ताकि हम इन चीज़ों से फैमिलियर हो सकें, इन चीज़ों को जान सकें। Today's the field of teaching learning has been greatly influenced by educational technology. आज के टाइम में हम देखें, चाहे टीचिंग की बात करें, चाहे लर्निंग की बात करें, हर क्षेत्र टेक्नोलॉजी से पूरा प्रभावित है। आज टीचर्स जब बच्चों को पढ़ाने जाते हैं तो अलग-अलग मेथड्स और उन मेथड्स को किस तरह से, अ, यूज करना है क्लास में, कौन-कौन से रिसोर्सेस हैं, कौन-कौन से साधन हैं, तो ये सारी चीज़ें आज टीचर ज़्यादा से ज़्यादा टेक्नोलॉजी का यूज कर रहे हैं ताकि वो अच्छे से पढ़ा सके, और बच्चे भी हैं टेक्नोलॉजी का यूज कर रहे हैं ताकि वो अच्छे से चीज़ों को जान सके, समझ सके। आज हम देखते हैं चाहे गूगल है, चाहे यूट्यूब है, इस तरह के अलग-अलग प्लेटफॉर्म है जहाँ से बच्चा अब टीचर्स पे डिपेंड नहीं है बल्कि खुद से भी चीज़ों को जान सकता है, समझ सकता है। तो टीचिंग लर्निंग को बहुत ही ज़्यादा हम कह सकते हैं कि, अ, इस पर टेक्नोलॉजी का बहुत ही ज़्यादा असर हमें देखने को मिलता है। With the help of educational technology, the purpose, method, curriculum, supporting material and evaluation Of education are develop and improve कि शैक्षिक तकनीकी के द्वारा शिक्षा के चाहे उद्देश्य की बात करें, विधियों की बात करें, पाठ्यक्रम की बात करें, सहायक जो सामग्री है, मूल्यांकन है आदि को विकसित एवं उन्नत किया जाता है। एजुकेशन के जो ऑब्जेक्टिव है कहीं ना कहीं चेंज हो चुके हैं कि अब बच्चों को टेक्नोलॉजी की भी नॉलेज देनी है। जो भी बच्चों को करिकुलम पढ़ाया जाए उसमें टेक्नोलॉजी भी एक सब्जेक्ट जो पढ़ाया जाता है, ठीक है। मटेरियल जो भी है, जैसे आप सब पढ़ाने जाते हैं तो आप चार्ट पेपर का यूज करते हैं, मॉडल्स का यूज करते हैं, ये सारा Educational Technology का पार्ट है। लेकिन इसके साथ साथ और क्या नई चीजें आई हैं, प्रोजेक्टर आए हैं, मोबाइल फोन्स आए हैं, ठीक है, ये सारे अलग-अलग प्लेटफॉर्म है, ये सारे अलग-अलग रिसोर्सेज हैं जिसका यूज करके हम टीचिंग लर्निंग को और ज़्यादा इफेक्टिव बना रहे हैं। इवेल्युएशन, मूल्यांकन की बात करें तो अलग-अलग तरीके से बच्चों का मूल्यांकन इवेल्युएशन किया जाता है, अलग-अलग टेक्निक है इसकी भी, ठीक है। तो इसके माध्यम से बच्चों का सही तरीके से इवेल्युएशन करके उनको गाइड किया जा सकता है। तो टेक्नोलॉजी एजुकेशन के हर क्षेत्र में अपना प्रभाव कहीं ना कहीं डाल रही है। Increasing use of radio, tape recorder, television, projector, computer, teaching methods, etc. is bringing education closer to technology. चाहे हम टेप रिकॉर्डर की बात करें, टेलीविजन, प्रोजेक्टर, कंप्यूटर, जो टीचिंग मेथड्स हैं, ठीक है, आदि का बढ़ता उपयोग शिक्षा को तकनीकी के निकट लाते जा रहा है। तो कहीं ना कहीं हम देख रहे हैं कि Educational Technology के धीरे धीरे और पास आ रही है, ठीक है, क्योंकि जब हम ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी की बात करते हैं, साइंस और टेक्नोलॉजी का टाइम है, तो कहीं ना कहीं बिना टेक्नोलॉजी के यूज के, आज अगर हम बिना टेक्नोलॉजी के यूज के क्लास में बच्चों को पढ़ाने जाते हैं तो कहीं ना कहीं बच्चे आ, उतने अच्छे से टीचर्स को एक्सेप्ट नहीं करेंगे, क्योंकि देखो टेक्नोलॉजी का मतलब सिर्फ प्रोजेक्टर या मोबाइल नहीं है, बल्कि अलग-अलग मेथड्स हैं, किस तरीके से, किस तरीके से आप पढ़ा रहे हो और पढ़ाते टाइम किन किन रिसोर्सेज का, किन किन सोर्सेज का यूज कर रहे हो। तो जिन टीचर्स ने इन टेक्नोलॉजी को अपनाया है, बच्चों ने उनको अपनाया है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं हम आज के टाइम में देखते हैं एजुकेशन और टेक्नोलॉजी दोनों पास आ रहे हैं और दोनों की हेल्प से, Educational Technology की हेल्प से क्या हो रहा है कि बच्चों को और अच्छी तरीके से जो टीचिंग लर्निंग जो है और ज़्यादा इफेक्टिव बन रहा है। Educational technology has revolutionized the old concept in the field of education with modern context and given them a new form. कि शैक्षिक तकनीकी ने शिक्षा के क्षेत्र में पुरानी जो अवधारणाएं, जो विधियां हैं, ठीक है, इसमें नयापन, एक नएपन के साथ इसको एक नया रूप दिया है, ठीक है। मेथड्स तो हम पहले भी पढ़ाते, अलग-अलग जो मेथड से बच्चों को पढ़ाया जाता था, चाहे हम क्वेश्चन आंसर की बात करें, ठीक है, चाहे हम लेक्चर की बात करें, अलग-अलग मेथड्स, तो ये मेथड्स इनसे आज भी पढ़ाया जा रहा है, लेकिन क्वेश्चन आंसर है, ठीक है, ये अब टीचर सामने ना पूछ के ऑडियो जो वीडियो है उसके फॉर्म में बच्चों को दिखा सकता है, उसके बच्चों को कोई स्टोरी दिखाकर, कोई वीडियो चलाकर बच्चा उसको देखेगा, फिर टीचर बच्चों से क्वेश्चन पूछ सकता है। ठीक है, तो जो पुराने मेथड्स थे टेक्नोलॉजी की मदद से इनको एक नया रूप दिया है ताकि टीचिंग लर्निंग को और ज्यादा प्रभावशाली बनाया जा सके, क्लास में बच्चों को और ज्यादा एक्टिव बनाया जा सके, टीचर्स को एक्टिव बनाया जा सके। अब हम इसके अगर मीनिंग की बात करें, अर्थ की बात करें, the term educational technology is made up of two words, कि ये दो शब्दों से बना है, एजुकेशन और technology. The meaning of education is to teach, develop और ट्रेन द इनहेरेंट पावर्स। की शिक्षा का अर्थ क्या है कि बच्चों की जो अंतर्निहित जो शक्ति है उसका विकास करना, उनको प्रशिक्षित करना, उनको सिखाना। When the teacher takes the help of various technical means to make his teaching effective, which affect both teaching and learning, then it is called educational technology. जब शिक्षक शिक्षण को प्रभावशाली बनाने के लिए अलग-अलग जो तकनीकी है, अलग-अलग जो तकनीक है, जो साधन है, उनकी सहायता लेता है, तो इससे कहीं ना कहीं हम देखते हैं टीचिंग और लर्निंग दोनों जो है इस मतलब दोनों पर इसका असर पड़ता है। और ठीक है, तो इसे हम क्या कहते हैं, शिक्षण तकनीकी हम कहते हैं। ठीक है, तो जिससे शिक्षण और अधिगम दोनों ही प्रभावित होते हैं, तो इसे educational technology या शिक्षण तकनीकी कहा जाता है कि जब एजुकेशन में टेक्नोलॉजी का प्रयोग किया जा रहा है जिससे टीचिंग लर्निंग इफेक्टिव हो रहा है, तो इसे हम क्या कहते हैं, educational technology. अब हम इसकी अगर डेफिनेशन की बात करें, according to B F Skinner, teaching technology is the science that increases the effectiveness of education and improves relatively more of the entire teaching process. कि शिक्षण तकनीकी वह शास्त्र है जो शिक्षा की प्रभावशीलता में वृद्धि करता है तथा संपूर्ण शिक्षा प्रक्रिया के अपेक्षाकृत अधिक समुन्नत करता है। तो जो अगर हम बात करें educational technology की बात करें तो ये एजुकेशन को कहीं ना कहीं प्रभावित कर रहा है, ठीक है, और एजुकेशन को और ज़्यादा उन्नत बना रहा है, टीचिंग लर्निंग जो है उसको और ज़्यादा प्रभावशाली बना रहा है। टीचर अब और अच्छे तरीके से बच्चों का कंसेप्ट क्लियर कर सकते हैं, उनको पढ़ा सकते हैं और बच्चे भी और अच्छे तरीके से चीज़ों को समझ सकते हैं, जान सकते हैं। तो कहीं ना कहीं जो educational technology है उसने टीचिंग लर्निंग जो है इसको और ज़्यादा प्रभावशाली बनाया है, उन्नत किया है इसको। अब अगर हम इसके ऑब्जेक्टिव की बात करें, to improve teaching learning process की इसका ऑब्जेक्टिव क्या है educational technology का, कि शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में सुधार करना, to select and use techniques of reinforcement की पुनर्बलन की तकनीकों का चयन और उपयोग करना, कि किस तरह से बच्चों को रिइंफोर्स किया जा सकता है, उनका पुनर्बलन किया जा सकता है, उनका हौसला बढ़ाया जा सकता है। तो अलग-अलग जो टेक्निक्स है उसका यूज करना, उसको सेलेक्ट करना, उसका यूज करना।
To make teaching simple, clear, interesting, scientific, objective, comprehensible and impact productive, कि शिक्षण को सरल बनाना, स्पष्ट बनाना, रुचिकर बनाना, वैज्ञानिक, वस्तुनिष्ठ और बोधगम्य एवं प्रभाव उत्पादक बनाना। तो मतलब कहीं ना कहीं अगर हम सारों का अलग अलग जो भी वर्ड्स हैं इन सबको एक साथ हम लें तो इसका मतलब यही है कि टीचिंग लर्निंग को बहुत और ज़्यादा इफेक्टिव बनाना है ताकि टीचर अच्छे से पढ़ा सके, बच्चा अच्छे से समझ सके, क्लासरूम बोरिंग ना हो। To accumulate, develop and disseminate knowledge, कि ज्ञान का संचय, विकास एवं प्रसार करना। To enhance the abilities and capabilities of teachers by developing teaching skill, कि शिक्षकों में शिक्षण कौशल का विकास कर उनकी योग्यता एवं क्षमताओं में वृद्धि करना। जैसे आप सब जब स्कूल प्रैक्टिस में जाते हैं तो आ, Micro टीचिंग होता है, ठीक है, कि किस तरह से आपको अलग-अलग जो स्किल्स हैं यूज करना है, तो वो भी क्या है, educational technology का ही एक पार्ट है। तो टेक्नोलॉजी में, educational technology में सिर्फ प्रोजेक्टर, मोबाइल, टेलीविजन, ये सारी चीज़ें नहीं आती, बल्कि इनके साथ साथ जो मेथड्स हैं, पढ़ाने के तरीके हैं, स्किल्स हैं, ये सारी की सारी चीज़ें हैं, इसका एक पार्ट है। To analyse the qualities, abilities, achievement and skill of the student, कि विद्यार्थियों के गुणों, क्षमताओं, उपलब्धियों, कौशलों का भी विश्लेषण करना एक किसके ऑब्जेक्टिव में उद्देश्य है, educational technology के। अब हम बात करते हैं शिक्षा तकनीकी की विशेषताएं या कार्य, फीचर्स ऑफ educational technology, ठीक है। It develops the teaching learning process, की यह शिक्षण अधिगम प्रक्रिया का विकास करती है। It is the application of science and technology in education, की यह विज्ञान एवं तकनीकी का शिक्षा में अनुप्रयोग है, कि विज्ञान और तकनीकी के माध्यम से जो अलग-अलग जो नई नई जो टेक्नोलॉजी है, नई नई जो आ, साधन है, जो नए नए टूल्स हैं, उसका कहीं ना कहीं आ, शिक्षा में उसका अनुप्रयोग हो रहा है। चाहे हम सॉफ्टवेयर्स की बात करें अलग-अलग, चाहे हम टूल्स की बात करें, ठीक है, चाहे हम जैसे एक सिंपल के लिए आजकल हम डिजिटल बोर्ड की बात करें, उसके थ्रू भी पढ़ रहे हैं, हम कंप्यूटर के थ्रू भी पढ़ रहे हैं। तो ये जो साइंस एंड टेक्नोलॉजी है, ठीक है, इसका कहीं ना कहीं जो एक एप्लीकेशन पार्ट है उसका शिक्षा में प्रयोग हो रहा है। This is continuously experimental and developing subject, कि यह निरंतर प्रयोगात्मक एवं विकासशील विषय है, क्योंकि हमेशा देखते हैं कि आ, हर महीने की बात करें, हम हर साल की बात करें, नए नए जो है आ, साधन आ रहे हैं, नए नए टूल्स आ रहे हैं कि आ, अच्छा अब इसकी मदद से, पहले हम देखते हैं कंप्यूटर आया, कंप्यूटर में भी बहुत सारे अलग अलग टाइप में कंप्यूटर आपको देखने को मिले। आज देखो कंप्यूटर और दस साल पहले के कंप्यूटर उससे बहुत ज़्यादा अलग है। पढ़ाने के तरीके हम देखते हैं, प्रोजेक्टर देखते हैं, मोबाइल फ़ोन देखते हैं, अलग अलग सॉफ्टवेयर देखते हैं, तो कहीं ना कहीं इसमें लगातार एक्सपेरिमेंट हो रहे हैं, नई नई चीज़ें आ रही हैं, तो इसलिए क्या है, एक्सपेरिमेंटल है, डेवलपिंग विकासशील विषय है जिसमें लगातार विकास हो रहा है।
It facilitate the learning process through resources and methods के संसाधनों एवं विधियों द्वारा अधिगम प्रक्रिया को सरल, आसान बनाती है। It is related to the problems of education, their analysis and solution की इसका संबंध क्या है, शिक्षा की समस्याओं, उनका विश्लेषण करना और किस तरह से उनको दूर किया जा सकता है, सारी बातें educational technology में की जाती है। It makes teaching simple, clear, interesting and understandable and effective की यह शिक्षण को सरल, स्पष्ट, रुचिकर, बोधगम्य एवं प्रभावशाली बनाती है। It contributes to making education student centred की यह शिक्षा को विद्यार्थी केंद्रित बनाने में योगदान देती है, क्योंकि जब इसकी हेल्प से टीचर बच्चों को पढ़ाने जाता है तो कहीं ना कहीं बच्चों का जो एक उनका जो लर्निंग लेवल है, उनकी जो एज है, उसके हिसाब से जो अलग-अलग मेथड्स हैं, जो अलग-अलग जो संसाधन है, जो जो अलग-अलग जो टूल्स हैं, जो तरीके हैं, वो प्लान किए जाते हैं। तो कहीं ना कहीं हम देखते हैं कि स्टूडेंट सेंटर्ड है। It is possible to achieve the objective of education through educational technology की शिक्षिक शैक्षिक तकनीक के द्वारा शिक्षा के उद्देश्य से उसकी प्राप्ति संभव हो पाती है। Through this the purpose, method, curriculum, supporting material and evaluation etcetera of education are improve. किसके द्वारा, चाहे शिक्षण का उद्देश्य की बात करें, विधियों की बात करें, पाठ्यक्रम की बात करें, मटेरियल की बात करें, इवेल्युएशन की बात करें, तो ये सारे कहीं ना कहीं इसमें सुधार होता है, इंप्रूव होते हैं। अब हम इसके नेचर की बात करें कि नेचर ऑफ educational technology, शैक्षिक तकनीकी की प्रकृति की हम बात करते हैं। Educational technology helps in spreading education to remote areas की शैक्षिक तकनीकी शिक्षा को दूर दराज के इलाकों में फैलाने में सहायता देती है। आप देखिए रेडियो के थ्रू दूर दराज के क्षेत्रों तक अलग अलग जो चैनल्स हैं, ठीक है, तो कहीं ना कहीं जो प्रोग्राम है आवाज के थ्रू कोने कोने तक देश के पहुंचाए जा रहे हैं। इसके अलावा चाहे आजकल देखिए हर किसी के पास फ़ोन है तो मोबाइल में जो बच्चे हैं चाहे यूट्यूब से अलग अलग जो एजुकेशनल जो वीडियोस हैं उसको देख सकते हैं, जान सकते हैं। तो कहीं ना कहीं जो टेक्नोलॉजी है उसके द्वारा दूर दराज का जो रिमोट एरिया है वहाँ पे भी शिक्षा को है दूर पहुँचाया जा रहा है। इट प्रमोट सेल्फ लर्निंग, ये स्वयं स्वयं से सीखने को बढ़ावा देती है, क्योंकि अब बच्चा जो है टीचर्स के भरोसे ही नहीं है, बच्चा खुद से टेक्नोलॉजी जो फैमिलियर हो चुका है, खुद से ही चीज़ों को सर्च कर सकता है, जान सकता है, खुद से ही चीज़ों को सीख सकता है। It show the impact of science and technology on education के शिक्षा पर विज्ञान तथा तकनीकी के प्रभाव को प्रदर्शित करता है। Its purpose is to make the teaching learning process effective. इसका उद्देश्य शिक्षण अधिगम प्रक्रिया को प्रभावशाली बनाना है।
It is helpful in bringing about changes in the learning condition to meet the educational objective कि शैक्षिक उद्देश्यों की पूर्ति हेतु अधिगम की परिस्थितियों में परिवर्तन लाने में सहायक है। कि इसके उपयोग से एक बोरिंग क्लासरूम को भी इफेक्टिव बनाया जा सकता है। बच्चा अगर किसी सब्जेक्ट को बच्चों को पढ़ने में बोर लगता है, आप इसके हेल्प से पढ़ाइए, अलग अलग तरीके से पढ़ाइए, बच्चों का इंटरेस्ट डेवलप हो सकता है। It makes the process of teaching learning easier and more powerful कि शिक्षण अधिगम प्रक्रिया को अधिक सरल बनाता है, सशक्त बनाता है। ठीक है, इसके थ्रू हम कठिन से कठिन कठिन जो सब्जेक्ट है, जो कंसेप्ट वो भी एक इजी वे में बच्चों को बता सकते हैं, सिखा सकते हैं। Through this new teaching methods and new teaching techniques have been developed in teaching कि इसके द्वारा शिक्षण में नवीन शिक्षण विधियों तथा नवीन शिक्षण तकनीकियों का विकास हुआ है। पढ़ने पढ़ाने के नए नए तरीके आए हैं, नए नए संसाधन आए हैं, जिससे टीचिंग लर्निंग जो है और ज्यादा सिंपल हो गया है, इफेक्टिव हो गया है। अब हम बात करते हैं शैक्षिक तकनीकी को प्रभावित करने वाले कारक की बात करते हैं, फैक्टर्स इन्फ्लुएंसिंग educational technology. तो देखिए, सबसे पहले अगर हम बात करें पॉलिटिकल फैक्टर की, ठीक है, तो पॉलिटिकल फैक्टर राजनीतिक कारण, कोई भी आप देश ले लो, वहां पे किसी ना किसी राजनीतिक पार्टी का शासन होता है। अभी राजनीतिक राजनीतिक पार्टी अगर ये चाहेगी कि भाई हमें अपने स्कूल्स में है टेक्नोलॉजी लानी है, बच्चों को टेक्नोलॉजी सिखानी है, टीचर्स को ट्रेन करना है, तो वहाँ पे टेक्नोलॉजी कहीं ना कहीं हम देखते हैं कि एजुकेशन का एक पार्ट होता है। ठीक है, अगर नहीं चाहती तो पार्ट नहीं होता, तो पॉलिटिकल फैक्टर। मनोवैज्ञानिक कारक, अगर क्लासरूम में टीचर चाहेगा, ठीक है, यहाँ पे टीचर का इंटरेस्ट भी मायने रखता है कि टीचर चाहता है कि नहीं मैं बच्चों की आ, आ, मतलब एक चीज ये देख ये भी देख सकते हैं कि अगर टीचर का टेक्नोलॉजी में इंटरेस्ट होगा तभी तो इसके थ्रू बच्चों को पढ़ाएगा, बताएगा। लेकिन अगर टीचर्स का ही इसमें इंटरेस्ट नहीं हुआ, ठीक है, तो वो कहाँ से बच्चों को पढ़ाएगा, वो कहाँ से बच्चों को बताएगा। अगर मान लो किसी टीचर्स का टेक्नोलॉजी में अलग अलग तरीके से, अलग अलग मेथड से वो पढ़ाना चाहता है, उसका इंटरेस्ट है, तब तो वो अपनी टीचिंग को और ज़्यादा इफेक्टिव बना सकता है, क्लासरूम को कभी बोरिंग नहीं होने देगा। लेकिन अगर कोई टीचर टेक्नोलॉजी को ही बोझ समझ ले तो क्या होगा, वो उसके उसका यूज करेगा ही नहीं। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे मनोवैज्ञानिक कारण है, साइकोलॉजिकल फैक्टर्स काम करता है। ठीक है, शैक्षिक कारण, एजुकेशनल फैक्टर्स की एजुकेशन, ठीक है, अगर एजुकेशन में अगर हम बात करें टेक्नोलॉजी का यूज होगा, टेक्नोलॉजी के थ्रू अगर पढ़ाया जाएगा तभी चाहे हम टीचर्स की बात करें, चाहे हम बच्चों की बात करें, वो टेक्नोलॉजी फेमिलियर हो पाएंगे। ठीक है, मान लो आप सब B.Ed कर रहे हैं, D.El.Ed कर रहे हैं, आपके सिलेबस में है, आपके करिकुलम में है कि चाहे educational technology की बात करते हैं, चाहे हम ict की बात करते हैं, कि इसके थ्रू आपको पढ़ाना है।
ठीक है, आप स्कूल्स में भी जाते हैं पढ़ाने के लिए तो आपसे कहते हैं आप पीपीटी बनाओ, अलग अलग टीचिंग मॉडल्स के थ्रू आप बच्चों को पढ़ाओ। तो एजुकेशनल फैक्टर्स एजुकेशन में होगा, उसका पार्ट होगा, तभी तो ये चीजें आप इसको सीखोगे, दूसरों को सिखाओगे। अगर नहीं होगा तो कहाँ से कोई सीखेगा, कहाँ से कोई सिखाएगा। तो इसलिए तो होता है कि जो बच्चे हैं वो वो शहर की तरफ माइग्रेट करते हैं, क्योंकि यहाँ पे शहर जो हम बात करते हैं ये टेक्नोलॉजी फेमिलियर होते हैं, यहाँ पे टेक्नोलॉजी का ज़्यादा यूज होता है। ठीक है, तो एजुकेशन में भी देखते हैं शहरों में टेक्नोलॉजी का ज़्यादा यूज किया जाता है। तो अगर टेक्नोलॉजी एजुकेशन का पार्ट होगी तभी उसको सीखेंगे, नहीं होगी तो नहीं सीख पाएंगे। तो शैक्षिक कारण भी होता है, आर्थिक कारण, इकोनॉमिक फैक्टर्स। आप टेक्नोलॉजी हम रिसोर्सेज की बात करते हैं तो उसके लिए पैसा चाहिए, पैसा होगा तभी इसका यूज होगा, नहीं होगा तो आप कहाँ से इसका यूज करेंगे। सामाजिक एवं सांस्कृतिक कारण, देखो जैसा समाज होता है वैसी शिक्षा होती है, वैसा एजुकेशन होता है। ठीक है, तो अगर सोसाइटी में भी हम देखते हैं सोसाइटी टेक्नोलॉजी फैमिलियर है। ठीक है, जैसे हम सिंपल से हम लेते हैं कि आ, शहर की सोसाइटी में टेक्नोलॉजी का ज़्यादा यूज़ क्यों होता है, क्योंकि यहाँ पे लोग जो है ज़्यादा से ज़्यादा टेक्नोलॉजी का यूज़ करते हैं। जब वो अपने बच्चों का स्कूल में भी एडमिशन कराने जाते हैं तो वो देखते हैं कि यार किस स्कूल में कितनी फैसिलिटी फैसिलिटीज़ है, प्रोजेक्टर हैं, बोर्ड्स कैसे हैं, तभी अपने बच्चों का एडमिशन कराते हैं। ठीक है, और अगर हम वही विलेज साइड में देखें, रिमोट एरिया साइड में देखें, ट्राइबल एरिया साइड में देखें, वहाँ पे ये चीज़ें हैं ही नहीं। ठीक है, तो जैसा सोसाइटी होगा वैसा वहाँ का एजुकेशन होगा, वैसी वहाँ की टेक्नोलॉजी टेक्नोलॉजी होगी। तो कहीं ना कहीं सामाजिक एवं सांस्कृतिक कारण भी इसके पीछे जिम्मेदार हैं। अब हम बात करते हैं यूटिलिटी ऑफ educational technology, शैक्षिक तकनीकी की क्या क्या उपयोगिता है। तो देखो सबसे पहले टीचर्स के लिए, ठीक है, यूजफुल टू द टीचर्स, कि टीचर्स के लिए बहुत ही यूजफुल है। अगर टीचर्स टेक्नोलॉजी को अपनाता है, नए नए मेथड्स को, नए नए तरीकों को, नए नए जो भी इक्विपमेंट आ रहे हैं, जो जो टूल्स आ रहे हैं, जो जो संसाधन आ रहे हैं, इनको अपनाता है तो अपनी टीचिंग को बहुत ज़्यादा इफेक्टिव बना सकता है। बच्चों को मुश्किल से मुश्किल जो सब्जेक्ट हो वो ईजी वे में बच्चों को प्रेजेंट कर सकता है, बता सकता है, समझा सकता है, अपनी क्लास को और ज़्यादा इफेक्टिव बना सकता है। तो उपयोगिता टीचर्स के लिए, टीचर्स टेक्नोलॉजी को अपनाएंगे तो बच्चे, दुनिया उनको अपनाएगी। आजकल देखिए यूट्यूब पे इतने सारे टीचर्स जो हैं फेमस हो रहे हैं, क्यों हो रहे हैं? क्योंकि उन्होंने टेक्नोलॉजी को अपनाया है, उसके थ्रू बच्चों को पढ़ा रहे हैं, बच्चों को सिखा रहे हैं। Utility in the field of learning, अधिगम के क्षेत्र में उपयोगिता है। हम बात करें सीखने के लिए तो आप सीखने के लिए बच्चा सिर्फ टीचर्स पे डिपेंड नहीं है, अलग अलग रिसोर्सेज है, अलग अलग संसाधन है, उसका उपयोग करके बच्चा खुद से जान रहा है, खुद से सीख रहा है। चाहे गूगल की बात करें, चाहे हम यूट्यूब की बात करें, चाहे ऑनलाइन ऑनलाइन अलग अलग जो क्लासेस है उसकी बात करें। ठीक है, तो लर्निंग में भी जो है लर्निंग का दायरा बढ़ा है, बच्चों के पास बहुत सारे अलग अलग वे हो गए हैं सीखने के लिए, तो लर्निंग में भी इसकी उपयोगिता है। और यूजफुल टू द सोसाइटी, समाज के लिए भी इसकी उपयोगिता है कि समाज में आजकल आप देखो कि सीखने के लिए सिर्फ स्कूल जाना पड़े ऐसा नहीं है, ठीक है। हम चाहे टेलीविजन की बात करें, ठीक है, चाहे हम अलग-अलग जैसे यूट्यूब की हम बात करते हैं, ठीक है, रेडियो की बात करते हैं, तो सब टेलीविजन की मदद से, रेडियो की मदद से, यूट्यूब की मदद से हर कोई सीख रहा है, हर कोई लर्न कर रहा है। जैसे जैसे हम कहते हैं कि twenty first century science and technology का यूज है, नए नए संसाधन आ रहे हैं, नए नए माध्यम आ रहे हैं, तो दूर दराज में रहने वाले जो लोग पढ़ भी नहीं सकते कहीं ना कहीं वो भी सीख रहे हैं चीज़ों को, जो पढ़े लिखे नहीं वो भी चीज़ों को जान रहे हैं, नॉलेज धीरे धीरे स्प्रेड हो रहा है। तो यूजफुलनेस टू द सोसाइटी, समाज के लिए भी उपयोगी है educational technology. अब सिर्फ एजुकेशन के लिए स्कूल में आना नहीं है, आप घर पे भी रह के सीख सकते हो, आप क्लासेस कर सकते हैं, ठीक है। तो सोसाइटी के लिए भी काफ़ी यूजफुल है। अब हम अगर इसके लिमिटेशंस की बात करें, सीमाओं की बात करें, it contribution is more in the cognitive field but limited in the effective domain, affective domain, कि इसका योगदान ज्ञानात्मक क्षेत्र में तो है लेकिन इसमें इसका इमोशन से इतना कोई लेना देना नहीं है। जब टेक्नोलॉजी की बात करते हैं तो वहां पर इमोशंस कहीं ना कहीं हमें छूट जाता है, ठीक है। More money is required for its use, कि इसके लिए अधिक धन की आवश्यकता होती है। Special training is required for its use, कि इसके लिए अलग प्रशिक्षण की भी जरूरत होती है। It is not possible to solve all the problems of education through this, कि इसके माध्यम से शिक्षा की सभी समस्याओं का समाधान नहीं किया जा सकता, ठीक है। तो ये इसकी सीमाएं हैं। तो आज के इस वीडियो में हमने educational technology की बात की, इसके कंसेप्ट को समझा कि क्या है, इसके ऑब्जेक्टिव क्या है, इसके यूजेस क्या क्या है। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइए। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।